हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। एक और दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन एक एक्स्ट्रा वीडियो इस चैनल के ऊपर यहाँ पे आ चुका है येस बैंक से रिलेटेड, जरूर इसको देख लेना, बहुत ही अर्जेंट वीडियो है, लिंक ऊपर आई बटन पे दे दिया है। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही सॉलिड ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में। यस सो दोस्तों ये एक ऐसी खबर है, अगर ये भविष्य में अगर हम लोग को सच साबित होते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगी, सच मतलब अभी क्या झूठ है तो ऐसा नहीं है, अभी इंतजार चल रहा है कि ये खबर आएगी करके, मतलब ऑब्वियसली if but वाली सिचुएशन यहाँ पे चल रही है। सो अगर ये खबर हम लोगों को भविष्य में आते हुए देखने को मिलेगी, फिर उसके बाद अगर आप इस स्टॉक को देखोगे तो लिटरली ये स्टॉक आपको रॉकेट बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। ऑब्वियसली ये सुनने के बाद आपके चेहरे के ऊपर एक मुस्कान आएगी, चलो जाके खरीदते हैं। तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है, किसी भी स्टॉक में अगर आप जाते हो तो उसके पॉजिटिव पॉइंट भी होते हैं एंड कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी होते हैं। तो नेगेटिव पॉइंट्स भी क्या है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। तो जल्दबाजी मत करना, जहां पे भी आप जल्दबाजी करोगे याद रखना आप अपने लिए ही, ही खतरा यहाँ पे पैदा कर रहे हो, ठीक है। सो दोस्तों हमेशा की तरह मैंने आप लोगों को बताया है कि अगर आप SHARE MARKET में हो तो आपका बिजनेस के हिसाब से सोचने का तरीका होना चाहिए। अगर किसी कंपनी का बिजनेस ग्रो होगा तो ऑटोमेटिकली उसका शेयर प्राइस भी आप लोगों को ग्रो होते हुए देखने को मिलेगा। सो दोस्तों एक बहुत ही कमाल की खबर हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रही है एंड वो कौन से सेक्टर से रिलेटेड है तो दोस्तों वो है डिफेंस सेक्टर के बारे में। यस, अभी डिफेंस भी देखा गया तो इसमें भी अलग-अलग चीज़ें देखने को मिल जाती है, जैसे कि आर्मी है, नेवी है, उसी के साथ साथ एयरफोर्स है, राइट। सो कौन से सेक्टर की यहाँ पे बात हो रही है, डिफेंस की। एंड डिफेंस में किस चीज़ की बात हो रही है तो दोस्तों एयरफोर्स की बात हो रही है। बहुत ही शानदार खबर हम लोग को अपडेट देखने को मिल रहा है। जैसे मैंने कहा कि अभी तक खबर का इंतजार चल रहा है सच होने का। एंड एयरफोर्स के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो आपको पता चल ही गया होगा कि मैं कौन सी कंपनी की बात करने वाला हूं। बिल्कुल आपने सही गेस किया है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड HAL की यहाँ पे मैं बात करने वाला हूं दोस्तों। एंड लिटरली HAL इतिहास रचने के बहुत ही करीब यहाँ पे आ रहा है। ये हम लोगों को मैनेजमेंट के स्टेटमेंट के चलते पता चल रहा है। अभी आप बोलोगे कि इतिहास रचने के करीब मतलब ऐसा क्या हो रहा है, तो अगर आप इस चैनल से ऑलरेडी जुड़े हुए हो तो आपको पता है कि यहाँ पे HAL कौन सी चीज़ से रिलेटेड फिलहाल तो काम यहाँ पे कर रहा है। सो दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा, अ, बताना चाहूँगा कि HAL हम लोग क्यों यहाँ पे लगातार रडार के ऊपर यहाँ पे रख रहे हैं एंड इसके पीछे का रीज़न क्या है। तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है HAL का काम क्या है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का। तो विमान बनाने वाली ये कंपनी है एंड ये कौन से विमान बनाती है, क्या यहाँ पे कमर्शियल विमान बनाती है? नहीं, इंडिया में तो कमर्शियल विमान बनाने वाली कोई भी कंपनी नहीं है। यस, ये कॉम्बैट जो लड़ाई लड़ाकू विमान जो रहते हैं वो यही कंपनी बनाती है। तेजस एयरक्राफ्ट आप लोगों ने सुना ही होगा, हेलीकॉप्टर सुना होगा, तो ये वो बनाने का काम यहाँ पे करती है। सो डिफेंस के मामले में इनका अच्छा योगदान है। एंड आपको याद होगा बीच में मैंने वीडियो बनाकर भी आपको बताया था कि दुनिया की अगर हम लोग बात करें तो खास करके रशिया एंड यूक्रेन का जो युद्ध हुआ उसके बाद जो कुछ मतलब बोलते हैं ना छोटे-छोटे कंट्रीज़, राइट, छोटे-छोटे कंट्रीज़ मतलब कौन से ऐसे कंट्रीज़ बहुत सारे जिनके पास खुद की एयरफोर्स भी नहीं है, तो उनको भी ऐसा लगा कि खुद के डिफेंस के हिसाब से हमारे पास एयरफोर्स होनी चाहिए। बट उन छोटे कंट्रीज़ का प्रॉब्लम क्या है, ऑब्वियसली एयरफोर्स की अगर हम लोग बात करें, ये जो एयरक्राफ्ट खरीदने की बात होती है, विमान खरीदने की, फाइटर जेट्स खरीदने की बात होती है, इनके कॉस्ट बहुत ज़्यादा होते हैं। चाहे आप रशिया की बात करें, मतलब उनके सुखोई की बात करें, फ्रांस के राफेल जेट की बात करें, या फिर यूएस के एफ सीरीज़ की बात करें, बहुत कॉस्टली होते हैं। एंड ये जो देश है वो क्या कर सकते हैं, उन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकते। तो ये देश क्या कर रहे थे, उनको चाहिए कि ऐसा कोई तो सस्ता या फिर कम दाम में एयरक्राफ्ट उनको चाहिए जो कि डिफेंस के मामले में उनको थोड़ी बहुत मदद कर सके। तो उसके हिसाब से अगर देखा गया तो चाइना का जे सीरीज़ वाले फाइटर जेट्स अवेलेबल थे एंड उसी के साथ साथ उनको टक्कर देने के लिए फिलहाल इंडिया हम लोग को बाजार में उतरते हुए देखने को मिला along with the Tejas aircraft. And दोस्तों चाइना का जो जे सीरीज़ का जो रिकॉर्ड है ना, वो इतना कुछ खास नहीं है। तो इसीलिए दोस्तों इंडिया का जो तेजस है उससे रिलेटेड दोस्तों विदेश के बाजार में हम लोग को चर्चा होते हुए देखने को मिले। ऐसे कुछ देश है, जैसे कि मैं नाम बताना चाहूँगा, अर्जेंटीना है, फिलीपींस है, अगर मैं और बात करूँ तो मलेशिया है, राइट, इजिप्ट है। वो उन्होंने क्या किया था, उनके पास एयरफोर्स नहीं है, तो वो सोच रहे थे कि अगर हमें एयरफोर्स बिल्ड करनी है या फिर जितनी भी एयरफोर्स है उसको अगर स्ट्रांग बनाना है तो यहाँ पे इस प्रकार के एयरक्राफ्ट उनके भी काफिले में होने चाहिए। सो, इसीलिए इंडिया का तेजस एयरक्राफ्ट ये उनके लिस्ट में था, रडार पे था। एंड इसीलिए अगर ये खबर सच हो जाती है कि कोई अगर कंट्री यहाँ पे अगर इंडिया के डिफेंस से रिलेटेड ऑर्डर दे देता है एयरक्राफ्ट से रिलेटेड, तो ये इतिहास रचने वाली बात रहेगी। एंड उस ऐतिहासिक दिन में हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स का जो शेयर है वो आपको रॉकेट बनते हुए देखने को मिलेगा। सो, इसी थियरी के चलते एच एल में हम लोग ऑलरेडी आ चुके हैं, तेरह सौ से हम लोग इसको होल्ड कर रहे हैं, आप सभी लोगों को पता ही होगा। अगर आपने वो पुराना वीडियो नहीं देखा है तो उसका भी लिंक मैं ऊपर आई बटन पे देता हूँ, आप चाहो तो जाके देख सकते हो। सो एच एल की अगर मैं बात करूँ, अभी इस वीडियो में मैं इसको कवर क्यों कर रहा हूँ, तो दोस्तों इसके पीछे का रीज़न ही वही है कि हाल ही में हम लोगों को कंपनी के मैनेजमेंट की ओर से बयान देखने को मिला कि एच एल की जो बातचीत है वो फिलहाल अभी भी यहाँ पे जारी है अर्जेंटीना के साथ फॉर हेलीकॉप्टर्स के ऑर्डर से रिलेटेड। उसी के साथ साथ फिलीपींस एंड यूएई ने भी एच एल के साथ डील करने से रिलेटेड थोड़ा बहुत इंटरेस्ट दिखाया है। अभी तक कोई देश ने फाइनल चीज़ नहीं बोली है, बट इंटरेस्ट दिखा रहे। इसलिए मैंने कहा ये इफ़ बट वाली बात है कि अगर इनमें से कोई कंट्री येस बोल देती है तो आप अंदाज़ा लगाइए कि एक डिफेंस के मामले में कितना बड़ा ये मतलब ऐतिहासिक दिन रहेगा। मतलब आप हर एक न्यूज़ चैनल के ऊपर या फिर बिजनेस चैनल के ऊपर फिर आप यही न्यूज़ यहाँ पे बार बार रिपीटेशन मोड पे यहाँ पे देख सकते हो। सो दोस्तों ये सारी बातें किसने बोली, तो कंपनी के जो सी एम डी है उन्होंने यहाँ पे इंटरव्यू में बात बोली कि उनकी बातचीत चल रही है। एंड खास करके उन्होंने मतलब आप देख सकते हैं he expect a positive result from Argentina orders. Argentina की बात करें फिलहाल तो वो हेलीकॉप्टर से रिलेटेड डिस्कशन यहाँ पे कर रहे हैं एंड माइट भी ये डील हम लोग को होती हुई देखने को मिल सकती है। ये फिलहाल तो वो पॉजिटिविटी के साथ यहाँ पे बोल रहे हैं। एक ज़माने में वो ऐसे ही बात मलेशिया से रिलेटेड भी करते थे, राइट, बट फिलहाल तो मलेशिया से रिलेटेड उन्होंने क्या बातें बोली वो भी हम लोग आगे देख लेते हैं।
बट उससे पहले उन्होंने और भी कुछ पॉइंट सामने रखे, जैसे कि यूनियन बजट आने वाला है एंड उसमें अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं ये सारी बातें उनके हिसाब से वी एक्सपेक्ट कि सरकार यहाँ पे HAL का योगदान क्या रहने वाला है आने वाले समय में, वो दिमाग में रखकर ही यहाँ पे बजट में डिफेंस से रिलेटेड भी बहुत बड़ा ऐलान करेगी। क्योंकि अगर भविष्य में अगर हम लोग बात करें बहुत बड़े-बड़े अगर ऑर्डर्स आ जाते हैं एंड उनको एग्जीक्यूट करने के लिए पैसा चाहिए एंड अगर यहाँ पे अगर हम लोगों को पैसा नहीं मिलता है तो दिक्कतें हो सकती है, तो इसलिए बजट में भी सरकार इस चीज़ के बारे में सोचना चाहिए, ये सारी बातें उन्होंने यहाँ पे बताई है। देन उसी के साथ साथ कुछ और भी पॉइंट्स उन्होंने बताया कि कैसे इंडियन आर्मी से भी उनको कुछ यहाँ पे ऑर्डर्स यहाँ पे मिले थे, वो उन्होंने कैसे सक्सेसफुली डिलीवर कर दिए। खास करके ये ऑर्डर्स उनको पहले नहीं आते थे, बट जो गलवान में हम लोग को एक बहुत बड़ा चीज़ें देखने को मिली थी इंडिया एंड चाइना के बीच में, उसके बाद ये ऑर्डर्स हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिले थे, तो इसका भी फ़ायदा इस कंपनी को होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। उसी के साथ साथ और भी अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे हम लोग को HAL करते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। ड्रोन से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो HAL ने यहाँ पे ये भी स्पष्ट कर दिया है कि उनका जो फोकस है वो कॉम्बैट ड्रोन की ओर फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है एंड उसको भी ये डेवलप करने का काम कर रहे हैं। प्लस कंपनी ने ये भी बताया कि उनका जो ऑर्डर बुक है वो लगभग 84,000 करोड़ तक जाते हुए देखने को मिल रहा है एंड उसी के साथ साथ उसमें से 36,000 करोड़ हम लोग को अभी मटेरियलाइज होते हुए देखने को मिलेगा आने वाले 6 से 7 महीने के बीच में। प्लस उसी के साथ साथ सबसे बड़ी बात दोस्तों, repair and overhaul orders will be an additional 15,000 crore. इसका अर्थ क्या होता है? देखिए, सिर्फ विमान बेच के काम नहीं चलता है, उसका मेंटेनेंस, ओवरहॉलिंग मतलब क्या, उसको बार बार मेंटेनेंस की, रिपेयरिंग की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ से भी उनको 15,000 करोड़ का रिपीटेशन हम लोग को होते हुए देखने को मिल जाता है। अगर आप HAL के रिकॉर्ड्स को भी पढ़ने जाओगे तो उसमें सबसे पहले यही लिखा रहता है, HAL is engaged in the business of manufacture of aircraft and helicopters and repair maintenance and aircraft, जो हेलीकॉप्टर्स रहते हैं उसके साथ भी ये डील करते हैं, तो उससे रिलेटेड भी उनको लगातार पैसा हम लोग को आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करें तो HAL के जो मैनेजमेंट है उन्होंने ये भी कहा है कि 23-24 की बात करें तो वहाँ पे भी वो 8% के ग्रोथ के साथ यहाँ पे आगे बढ़ने की बात करें रेवेन्यू के टर्म्स में, एंड डबल डिजिट ग्रोथ की बात करें तो 2025 ऑनवर्ड्स वो एक्सपेक्ट यहाँ पे कर रहे हैं। बट अगर ये ऑर्डर अगर बीच में मिल जाता है ना दोस्तों इनको, तो बिलीव मी ये 2023-24 में इस ग्रोथ को यहाँ पे अचीव करने का पूरा दमखम भी रखते हैं। एंड जाते आते उनको जो सवाल पूछा गया था मलेशिया से रिलेटेड, सो ये सबसे बड़ी होप थी कि इंडिया को शायद से पहला ऑर्डर मलेशिया की ओर से यहाँ पे मिल सकता है, बट फिलहाल तो उन्होंने कहा है कि ये जो प्रोबेबिलिटी है अभी तक कैंसिल नहीं हुई है, बट बहुत ही ड्रास्टिकली लेवल पे हम लोग को रिड्यूस होते हुए देखने को मिली है। मलेशिया से रिलेटेड क्यों सबसे ज़्यादा हम लोग को कॉन्फिडेंस था कि यहाँ से ऑर्डर मिल सकता है, क्योंकि मलेशिया के पास हम लोग को रशिया के सुखोई भी देखने को मिले थे एंड उसका जो ओवरहॉलिंग का जो रिपेयर्स के जो पार्ट्स रहते हैं वो मलेशिया को हम लोग ने मतलब इस ऑर्डर के साथ ही जॉइंटली प्रोवाइड करने की बात की थी। तो एक एक्सपेक्टेशन था कि शायद से मलेशिया ये चीज़ को एक्सेप्ट कर ले करके, बट फिलहाल तो अभी तक इनके ओर से पॉजिटिव कोई भी रिस्पांस देखने को नहीं मिला है। अभी हमारे लिए अर्जेंटीना इंपॉर्टेंट हुआ है, तो इसलिए आपने अर्जेंटीना के ऊपर फोकस रखना चाहिए।
प्लस उसी के साथ साथ और कुछ उन्होंने इंपॉर्टेंट बातें की है, जैसे कि इसरो के साथ भी कंपनी का यहाँ पे बातचीत चलते हुए देखने को मिल रहा है। इसरो ने भी बहुत सारे ऑर्डर्स इनको यहाँ पे प्रोवाइड किए हैं, जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करें नियर बाय 700-800 करोड़ के ऑर्डर्स हम लोग को इंजन से रिलेटेड जो इसरो का रिक्वायरमेंट रहता है वो भी डिलीवर करने से रिलेटेड काम फिलहाल तो कंपनी यहाँ पे कर रही है। मतलब अगर देखा गया तो बोलने के लिए एच ये एयरक्राफ्ट से रिलेटेड काम करता है डिफेंस के मामले में, बट उसी के साथ साथ ड्रोन सेक्टर में भी है एंड मतलब डिफेंस, एरोस्पेस, स्पेस हर चीज़ में ये काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो ज़रूर HAL को आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे रख सकते हो। सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि इस कंपनी की बैलेंस शीट भी चेक कर लेना, लगभग 19,000 करोड़ के आसपास के रिजर्व है। कर्जे की बात करें तो लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो है, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी जीरो है। ये एक बहुत ही बढ़िया बैलेंस शीट वाली कंपनी है। And cash and cash equivalent भी देखोगे तो लगभग सवा चौदह हज़ार करोड़ का कंपनी के पास कैश भी है। नो डाउट सबसे ज़्यादा रिस्क की अगर मैं बात करूँ HAL से रिलेटेड कौन सी बात है जो कि इसको बार बार परेशान करती है, तो यस ये एक सरकारी कंपनी है। तो सरकारी कंपनी में बहुत सारी चीज़ें हम लोग को होती हुई देखने को मिल जाती है। देखिए प्रमोटर होल्डिंग चेक करोगे 75% किसके पास है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो ये एक हमेशा रिस्क रहेगी कि सरकार कब क्या फैसला ले और कब फैसला को वापस पलटा दे, क्योंकि इसका एक्सपीरियंस भी हम लोग इसके पहले ले चुके हैं HAL में। आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि कंपनी ने पहले बोला था मैनेजमेंट ने कि हम लोग क्या कर रहे हैं, स्प्लिट देने जा रहे हैं, एंड बाद में HAL का शेयर गिर गया। क्यों? क्योंकि जब बोर्ड बैठक हुई तब उन्होंने अपने स्प्लिट का प्लान को क्या कर दिया, डिफर कर दिया, पोस्टपोन कर दिया, कैंसिल कर दिया। तो इसीलिए इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे होते हुए देखने को मिल जाती है। तो अगर आप इस कंपनी को अगर निवेश करने की बातचीत मतलब सोच रहे हो तो ये एक ऐसी रिस्क है जिसके बारे में भी आप लोगों ने विचार करना चाहिए। बाकी अगर देखा गया तो HAL एक बहुत ही सुंदर कंपनी, एक साल में मार्केट भले गिरा हो बट इसने तो 70-80% के रिटर्न्स अपने शेयर होल्डर्स को कमा के यहाँ पे दिए हुए हैं। एंड जिस दिन ये खबर सामने आएगी कि किसी देश ने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का ऑर्डर को एक्सेप्ट कर लिया है, बस उस दिन हम लोग को यहाँ पे इस स्टॉक के ऊपर जरूर आना है एंड फिर देखना है कि ये कंपनी किस तरीके का परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाती है। बट जैसे मैंने कहा ये इफ बट वाली बातें हैं, अभी तक कोई भी कंट्री टोटल कुल मिला के अगर मैं बात करूँ छः कंट्रीज मतलब हमारे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के जो हेलीकॉप्टर से एयरक्राफ्ट से उनको खरीदने का विचार कर रही है, बट अभी तक किसी के और से भी फाइनल कंफर्मेशन आया नहीं है। बट जिस दिन आएगा डेफिनेटली इस कंपनी में आपको शानदार धमाका होते हुए भी देखने को मिल सकता है। सो आशा करता हूँ सारी चीज़ों को यहाँ पे मैंने डिटेल में कवर किया है। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप STOCK MARKET को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।